मैं Eklavya, ये मेरी कहानी है जिसकी शुरुआत होती है मेरे जन्म से। परंतु मेरी जन्म कुंडली से जब इस सत्य का पता चला कि मेरी मृत्यु मेरे अपने ही कुलवंशी के हाथों होगी, मेरी माता श्री ने मुझे यदुवंश से दूर करने का निर्णय लिया। किंतु यदुवंश के विनाश की सौगंध खाने वाले मगध नरेश जरासंध के हाथों मेरे प्राणों की रक्षा करते हुए मेरी माता श्री ने अपने प्राण गंवा दिए और मैं एक माता की गोद से बिछड़कर जंगल का बेटा बन गया।
ये मेरा सुमेरु का पुत्र कहलाएगा Eklavya.
उड़ तो तुम भी सकती हो। हाँ, हाँ, वो देखो,
कहाँ गए किटन?
छू मंतर हो गए मेरे सामने।
जान उन्हें बोलो उन्हें जल्दी झूले से नीचे उतारे।
शिकार खुद ब खुद चल कर आता है। संभाल के त्रिपुरा, कहीं चोट तो नहीं लगी ना?
नहीं।
वैसे भी हम पुत्तल पहुंच गए। वो देखो पुत्तल का झूला।
दीदी, इस झूले में बैठने से मेरी तबीयत हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी।
हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। पता है, लोग कहते हैं कि उस झूले पर बैठकर अच्छे अच्छों की परेशानियां दूर हो जाती हैं, सारी तकलीफें दूर हो जाती हैं। फिर तुम्हारी तबीयत भी एकदम ठीक हो जाएगी। चलो।
जरूर मैं बीते हुए काल में हूँ।
दीदी,
<laughs>
छोड़ो,
मुश्किल की दुनिया में आकर इतनी आसानी से वापस चले जाओगे, ये कैसे हो सकता है? <laughs>
छोड़ो, कौन है तुम? छोड़ो मेरे भाई को। उसका हाथ क्यों पकड़ा? छोड़ो। हम तो यहाँ उसकी सेहत ठीक कराने आए थे।
अरे वाह, मेरे झूले की कहानियां लोगों तक पहुंच रही हैं। वाह, बहुत अच्छे। क्या कहते हैं लोग? करामाती झूला। कोई भी परेशानी हो तो पुत्तल का झूला। <laughs> लेकिन एक बात बताऊं तुम्हें, ये सब झूठ है। कहानियां हैं, कहानियां जो मैंने बनाई हैं। <laughs>
छोड़ो उसका हाथ। चाहते क्या हो तुम? छोड़ो, चाहते क्या हो तुम? छोड़ो मेरे भाई को।
आ, आ,
ये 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 क्या बना दिया तुमने मेरे भाई को? मुझे मेरा भाई वापस चाहिए, वापस दो मुझे मेरा भाई। देखो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरा भाई मुझे लौटा दो। पूरी दुनिया में सिर्फ वही एक सहारा है मेरा। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरे भाई।
ठीक कर दूं इसे? <laughs> फिर मेरा क्या होगा? मेरे जैसे कठपुतले को जीने के लिए इंसानों को कठपुतली बनाते रहना पड़ेगा। आई बात समझ में? मैं इंसानों को कठपुतले बनाता हूं और उनका जीवन लेता हूं। मेरा जीवन है ये इंसान, मैं बनाता हूं इन्हें पुतले और इनका जीवन लेकर बढ़ाता हूं अपना जीवन। <laughs>